Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
तो अगर आपको ethical hacking स्टार्ट करनी है तो आपको एक सिस्टम चाहिए, एक कंप्यूटर चाहिए जिसको आप अपनी अटैकिंग मशीन बना पाओ और उसमें सॉफ्टवेयर की सिक्योरिटी को टेस्ट कर पाओ, उनको हैक कर पाओ। तो ये सवाल मुझे काफ़ी सालों से काफ़ी बार आया है कि मुझे ethical hacking स्टार्ट करनी है, हमें पढ़ना स्टार्ट करना है, हम बिगनर हैं, तो हमको कौन सा laptop लेना चाहिए या laptop लेना चाहिए या पीसी लेना चाहिए। और काफ़ी केसेस में लोग पीसी प्रेफर नहीं करते हैं क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स होते हैं, कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो वो हर जगह पीसी लेकर उठाकर तो जा नहीं सकते, तो उनको laptop चाहिए होता है थिन और कॉम्पैक्ट जिसमें उनका काम हो जाए। तो इन सारी चीज़ों के कारण एक laptop काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपका सारा कंफ्यूजन क्लियर करने वाला हूँ कि अगर आपको ethical hacking या cyber security के लिए laptop लेना है तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए उसे लेने से पहले, और कुछ रिकमेंडेशंस भी है कि आप कौन सा ले सकते हो मेरे अकॉर्डिंग, जो मैं आप, आगे आपको डिटेल में वीडियो में बताऊंगा। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको Hirect के बारे में बताना चाहता हूँ। क्या आपको एक जॉब चाहिए? एक जॉब पाने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं ना, क्या आपको भी ऐसा लगता है? मेरा भी यही हाल था, पर अब मौसम बदल रहा है, गम के बादल जा रहे हैं और Hirect की सुनहरी धूप आ रही है। मेरा मतलब यह है कि अब जॉब पाना काफी आसान हो गया है Hirect app आने के बाद। Hirect पे जाके Team Leaders और एचआर मैनेजर से डायरेक्टली चैट करो और हायर हो जाओ बिना किसी middlemen के। और Hirect पे डेढ़ लाख से भी ज्यादा कंपनीज डायरेक्टली हायर कर रही हैं। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पे जाके क्लिक करना है, Hirect app को इंस्टॉल करना है और फिर आपको कुछ क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, प्रोफाइल बनानी है और ऐप का एल्गोरिथम आपको डायरेक्टली रिक्रूटर से मैच करवा देगा। और बात रही प्राइवेसी की, तो आपकी परमिशन के बिना आपकी कोई भी डेटा किसी भी रिक्रूटर को नहीं दी जाएगी। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन पे जाओ, लिंक पे क्लिक करके ऐप इंस्टॉल करो और नई अपॉर्चुनिटीज को welcome करो। देखो, लोग मुझसे पूछते हैं कि एग्जैक्ट ब्रांड बताओ, एग्जैक्ट मॉडल बताओ, laptop किसका लें। तो मैंने कभी भी ब्रांड या मॉडल को प्रेफरेंस नहीं दी है अपना laptop लेने के लिए, और मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि आप प्रायोरिटी दो स्पेसिफिकेशंस को, क्योंकि at the end of the day आपको परफॉर्मेंस चाहिए। और ethical hacking के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए परफॉर्मेंस के लिए, वो मैं एक एक करके सिस्टमैटिक वे में बताऊंगा। लेकिन एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि ethical hacking जैसे प्रोफेशनल काम के लिए भी आपको कोई हाई एंड सोफिस्टिकेटेड laptop की ज़रूरत नहीं है। इसकी हाइप मत बनाओ, मतलब एक नॉर्मल सा एंट्री लेवल तीस चालीस हज़ार का laptop भी अच्छा काम कर जाएगा, कोई भारी रिक्वायरमेंट नहीं है। हाँ, एक बार आप सीख गए, आपको काफ़ी कुछ आ गया, अब आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको सी टी एफ्स खेलने हैं, आपको बग बाउंटी करनी है, तो आपकी रिक्वायरमेंट्स हाई हो जाती हैं। लेकिन एज अ बिगनर इतनी टेंशन मत लेना इसकी। तो यहाँ मैंने अपनी रिकमेंडेशन को हर क्राइटेरिया में तीन कैटेगरीज में बांटा है।
पहली कैटेगरी है बिगिनर के लिए, जो एकदम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, जिनको कुछ नहीं आता ethical hacking के बारे में, थोड़ा सा सीएस जानते हैं, बस ट्राई करना चाहते हैं, बस एंट्री लेवल कुछ सीखना चाहते हैं, उनको पता करना है कि उनको और कितने स्पेसिफिकेशंस की ज़रूरत होगी और वो कितना आगे बढ़ना चाहते हैं। तो ये उनके लिए है जो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स है, जितना आपको चाहिए ही चाहिए, जिससे आपका बेयरली काम हो जाएगा। दूसरी कैटेगरी है मेरी रिकमेंडेड कैटेगरी कि आपको अगर कंफर्टेबली काम करना है और बजट में रहकर काम करना है तो ये मैं सबको रेकमेंड करूंगा। ये स्पेक्स, ये आइडियल स्पेक्स हैं आपके लिए, मतलब इसमें आपका काम अच्छे से हो जाएगा, बेयरली भी नहीं होगा और ज़्यादा कुछ ज़्यादा हाई एंड भी नहीं है, बिल्कुल बैलेंस्ड कैटेगरी होगी ये। और तीसरी कैटेगरी है प्रो कैटेगरी, मतलब आपको बजट का कोई इश्यू नहीं है, आपको सिर्फ परफॉर्मेंस से मतलब है, मतलब एक बीस्ट कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं ना इसको, कि मतलब एकदम कंफर्टेबली एकदम मक्खन की तरह आपको अपना पीसी चलाना है, कोई लैग नहीं, कोई इश्यू नहीं कंफर्ट के, मतलब आराम से सब कुछ चल जाएगा, कुछ भी चलाओ आप उसमें। तो ये थर्ड कैटेगरी है बड़े लोगों के लिए। लेकिन अब स्टार्ट करते हैं इन चीज़ों के बारे में जानना। तो सबसे पहली चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो आपको अपने लैपटॉप में देखनी है वो है उसका प्रोसेसर, उसका सीपीयू। तो एज एन एथिकल हैकर आपको बहुत सारे टूल्स एक साथ चलाने हैं, आपको बहुत सारे ओएस एक साथ चलाने, आपको वर्चुअल मशीन्स चलानी, आपको लिनक्स विंडोज़ के साथ चलाना है, दो तीन ओएस एक साथ चलाने, अटैक्स परफॉर्म करने हैं, मल्टीटास्किंग करनी है एक्सटेंसिवली। तो उसके लिए आपको एक पावरफुल प्रोसेसर चाहिए होगा, मल्टी कोर परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर चाहिए होगा। तो बिगिनर कैटेगरी में मैं ये बोलूंगा कि आप मिनिमम इंटेल का I three या राइजन थ्री ए एम डी का ले सकते हो, ये मिनिमम होना चाहिए, उससे कम मत जाना। और इंटेल का लो या ए एम डी का लो, इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन मैं ये बोलना चाहूँगा कि विद एक्सपीरियंस जो ए एम डी के प्रोसेसर्स हैं ना, वो मल्टीटास्किंग में ज़्यादा बेटर होते हैं थोड़े से, और जो इंटेल के हैं वो थोड़े से गेमिंग में ज़्यादा बेटर होते हैं। तो आपकी प्रेफरेंस है, कोई भी आप ले सकते हो, आपके ऊपर है। लेकिन जनरेशन का ध्यान देना, यहाँ पर जो लेटेस्ट जनरेशन आजकल चल रही है इलेवेंथ या ट्वेल्थ, ट्वेल्थ जो है वो लेटेस्ट है, लेकिन बिगनर में आप टेंथ तक ले सकते हो, उससे नीचे मत जाना, वो बहुत पुराने हो जाते हैं। तो अगर आप नया ले रहे हो तो कोई मतलब नहीं है उसका। और ए एम डी के केस में यहाँ पर थ्री थाउजेंड, फोर थाउजेंड ऐसे जनरेशन होती है, तो आप थ्री थाउजेंड से कम मत जाना बिगनर के लिए। और आपकी अभी प्रेफरेंस मल्टीटास्किंग है तो आप ए एम डी के प्रोसेसर्स प्रेफर करो इंटेल से ज़्यादा, मैं ये बोलूँगा। और रिकमेंडेड कैटेगरी में मैं बोलूँगा इंटेल का आई फाइव या ए एम डी का राइजन फाइव, जो मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, A M D Ryzen five thirty five hundred X, जो कि काफ़ी अच्छा है मेरे केस में, बैलेंस्ड है। और यहाँ पर जनरेशन का ध्यान देना, आप जनरेशन इलेवेंथ लो तो बेटर है, ट्वेल्थ वाला थोड़ा सा मुझे कॉस्टली लगता है परफॉर्मेंस बेसिस पे, तो आप इलेवेंथ ले सकते हो। जो प्रो कैटेगरी है उसमें आप इंटेल आई सेवन या राइजन सेवन ले सकते हो, जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं होने वाली है, वो मोर देन इनफ है। अ, मतलब ठीक है, आप ले सकते हो। लेकिन आजकल राइजन नाइन और I nine भी आ चुके हैं इलेवन ट्वेल्थ जनरेशन या फिर फाइव फाइव थाउजेंड सीरीज, तो ये सब आप ले सकते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ओवरकिल है, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में मेरे ख्याल से आपको ज़रूरत नहीं लगने वाली है। लेकिन जिनको शौक है, जिसके पास पैसे हैं, तो वो तो कुछ भी ले सकते हैं। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। अगर आपको मल्टीटास्किंग करवानी है सीपीयू से तो आपको उसको अच्छी खासी प्राइमरी मेमोरी देनी पड़ेगी ताकि सारे काम वो साइमल्टेनियसली कर पाए। तो सीपीयू और रैम दोनों एक साथ कंबाइंड आपकी परफॉर्मेंस को जज करते हैं, ठीक है। तो अगर रैम की बात करें तो बिगनर कैटेगरी में मिनिमम आप चार से छः जीबी रैम यूज़ करो, क्योंकि मैंने देखा लोगों को कि आजकल जो लिनक्स मशीन्स आ रही है ना, काली के जो वीएम्स आ रही हैं वो काफ़ी भारी आ रही हैं, वीएम के जो इमेजेस हैं वो भी, तो चार जीबी रैम में भी वो लैग करता है, स्मूथ नहीं चलता है, फ्रेम ड्रॉप्स करता है। तो मतलब आप ट्राई कर सकते हो, अगर आपका बजट इश्यू है तो चार जी बी रैम से आप स्टार्ट कर सकते हो, देख सकते हो कितना लैग हो रहा है आपका पीसी। कुछ और काम मत करो उसके अलावा तो ठीक ठाक चल जाएगा। लेकिन जो रिकमेंडेड कैटेगरी है मैं ये बोलूंगा कि एटलीस्ट एट जीबी रैम रखो। तो आजकल आजकल के लैपटॉप्स में भी आपको अगर सेल में आप लेते हो तो एट जीबी रैम वाले ही मिलते हैं मिनिमम, तो वो आप ले सकते हो, वो काफ़ी बेटर है। एट जीबी अगर आपको एक वीएम या मैक्सिमम दो वीएम चलाने हैं तो आपका एट जीबी आराम से चल जाएगा उसमें काम। और यहाँ पे डी डी आर फोर या उससे अच्छा वाला मिल जाए तो वो लेना, और बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ या उससे अच्छा मिले तो वो लेना। और ऐसा लैपटॉप लो जिसका रैम अपग्रेडेबल हो, लाइक आपका आठ जीबी में अभी काम हो रहा है, आपको एक्टिव डायरेक्टरी प्रैक्टिस करनी है, दो तीन मशीन्स एक साथ चलानी है विंडोज़ की, तो आप उसमें अगर दो दो जीबी भी दोगे तो आपका आठ जीबी तो ऐसे यूज हो गया। तो कभी आपको रिक्वायरमेंट पड़ी इसकी तो आगे चल के आप अपग्रेड भी कर सकते हो आठ जीबी, और आप अलग से स्लॉट लगा सकते हो जिसका अलग से स्लॉट हो, वो वाला लैपटॉप लेना। और जो प्रो लोग हैं उनको सिक्सटीन जीबी रैम रिकमेंड कर सकता हूं मैं, ये मोर देन इनफ है, आपको हैकिंग में ज़्यादा काम नहीं आएगा। अगर आप कैजुअल गेमिंग करते हो, कुछ लो एंड गेम्स खेलते हो लाइक जी टी ए फाइव वगैरह भी आप खेल सकते हो तो वो भी चल जाएगा अच्छा खासा सोलह जीबी में। अगर आप गेमर नहीं है, अगर आप बिल्कुल गेम नहीं खेलते हैं तो ये मोर देन इनफ है। लेकिन यार मैं बोलूँगा कुछ ना कुछ तो खेल लिया करो, मतलब कितना काम करोगे, बर्नआउट्स होंगे यार, थोड़ा माइंड रिफ्रेश कर लो, थोड़े गेम भी खेल लिया करो। तो अगर आपका बजट है तो गो फॉर सिक्सटीन जीबी। अब थर्ड क्राइटेरिया है स्टोरेज। अब ये कुछ सालों से ही ये परफॉर्मेंस क्राइटेरिया में आया है, तो आजकल परफॉर्मेंस इससे भी डिसाइड हो रही है, मैं बताता हूँ क्यों। कुछ टाइम पहले तक नहीं था। तो आज की डेट में आपके पास दो टाइप की स्टोरेज होती है, पहली है एच डी डी, दूसरी है एस एस डी। अब एच डी डी की बात करें, हार्ड डिस्क ड्राइव, तो ये पुराने ज़माने में हम यूज़ करते थे जिसमें साउंड आता था, मतलब उसमें मैग्नेटिक डिस्क्स होती हैं और वो घूमती रहती हैं और उसमें डेटा राइट होता है एक आर्म से, तो ये काफ़ी स्लो होती है। मतलब अगर आप इसमें सिस्टम इंस्टॉल करते हो ना तो आपको मिनिमम एक से डेढ़ मिनट लगता है पूरे डेस्कटॉप आइकन्स आने तक, पूरा बूट टाइम कंप्लीट होने तक, तो ये थोड़ा स्लो होता है। और आज के डेट में जो नई टेक्नोलॉजी आई है ना, जो एस एस डी है, सॉलिड स्टेट ड्राइव, इसमें कोई मूविंग पार्ट्स नहीं होते हैं, तो ये इलेक्ट्रिकली डेटा राइट करती है। और मैं बता दूं कि ये ट्रेडिशनल हार्ड डिस्क से चार गुना ज़्यादा फास्ट होती है, लेकिन एक ट्रेड ऑफ यहाँ पर ये है कि ये ट्रेडिशनल हार्ड डिस्क से दो तीन गुना महंगी भी होती है, तो यहाँ पर चूज़ करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैं अभी आपकी थोड़ी मुश्किल कम करता हूँ। तो एज अ बिगिनर भी मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि मिनिमम आप वन ट्वेंटी एट जीबी की एस एस डी तो ले ही लो।
क्योंकि मतलब जो हार्ड डिस्क है, अगर आपको स्टोरेज बढ़ानी है तो आप एक्सटर्नल लगा सकते हो ना, वो ज़्यादा महंगी नहीं आती है, वो आप मल्टीपल सिस्टम्स में भी यूज़ कर सकते हो अलग अलग सिस्टम में लगा के। तो मिनिमम इसलिए मैंने बोला क्योंकि आपको परफॉर्मेंस बूस्ट दिखेगा, आपकी जो डेटा की रीड और राइट स्पीड होगी वो काफ़ी फास्ट होगी। तो अगर आपका रैम अच्छा नहीं है, चार जी है या छः जी बी इस टाइप से है तो, तो भी आपका काम फास्ट होगा। तो ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है अगर आप मिनिमम एसएसडी रख दोगे। आज के डेट में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है ये, तो बिगनर भी रख ही लेना। तो डेटा ट्रांसफर्स आपके फास्ट होते हैं इसमें, और जो बूट टाइम है आपका सिग्निफिकेंटली रिड्यूस होता है, लाइक बीस से तीस सेकंड में पूरा आपका पीसी बूट हो जाएगा कंप्लीटली। और रिकमेंडेड कैटेगरी में मैं ये बोलूंगा कि आप टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एसएसडी प्लस वन टीबी की हार्ड डिस्क वाला laptop ले लो। या अगर आपको laptop में H D D one T B का नहीं मिल रहा है या मिल ही नहीं रहा है तो आप पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी वाला laptop ले सकते हो, तो उसमें आपका सारा काम हो जाएगा। और अगर आप pro level के बंदे हैं तो आप जो हार्ड डिस्क है वो भी ले लो और पाँच सौ बारह जी बी या एक टी बी की एस एस डी भी लगा लो। तो जो सिस्टम आप इंस्टॉल करोगे वो एस एस डी में कर लेना पूरा, और जो भी आपकी फाइल्स हैं लाइक जिसमें आप काम करते हो, लाइक फोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट्स आपके काम के अकॉर्डिंग, वो सब आप हार्ड डिस्क में डाल सकते हो। तो यहाँ पर आपका सिस्टम जो है वो पूरा एसएसडी में जाएगा और पूरा फ्री रहेगा, उसके लिए सब कुछ काम उसका फ्री रहेगा, काफ़ी फास्ट होगा आपका सिस्टम। अब चौथा क्राइटेरिया है ग्राफिक्स। अब जो ग्राफिक्स कार्ड आते हैं ना, मैं ये बोलूँगा कि ethical hacking के काम के लिए ये उतना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जब मैंने अपना पीसी बनाया था तो मैंने उसमें ग्राफिक कार्ड डलवाया था, मैंने आपको बताया भी था। तो मैंने वहाँ पर ग्राफिक कार्ड इसलिए लिया था क्योंकि मुझे गेमिंग भी करनी थी, मैं कैजुअल गेमिंग भी करता हूँ कभी-कभी, तो उसके लिए मैंने एंट्री लेवल का ग्राफिक कार्ड 1650 सुपर उसमें लगवाया था। लेकिन जो ethical hacking के काम होते हैं, कभी कभार आपको काम आ सकता है बहुत ही कम टाइम, लाइक कभी आपको सीपीयू इंटेंसिव टास्क करने हैं, लाइक पासवर्ड क्रैकिंग, बहुत सारे टूल्स आपके चल रहे हैं एक साथ, तो पासवर्ड क्रैकिंग जैसे जो काम है जो बहुत ज़्यादा सीपीयू लेते हैं, उसको अगर आप जीपीयू में डेडिकेट कर दोगे काम, तो आपका सीपीयू ज़्यादा फ्री हो जाता है और आपका सिस्टम थोड़ा ज़्यादा फास्ट चलता है। सीपीयू फ्री होगा तो आपका सिस्टम फास्ट चलेगा ही चलेगा। तो इन सब कामों के लिए आप जीपीयू ले सकते हैं, लेकिन इन सब छोटे मोटे काम के लिए जो आपको ज़्यादा काम भी नहीं आने वाले हैं, उसके लिए आप एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स लो, वो वर्थ it नहीं है, क्योंकि आजकल ग्राफिक कार्ड बहुत महंगे हो गए हैं। तो मैं ये बोलूँगा कि बिगनर के लिए आप ग्राफिक कार्ड मत देखो। जो मतलब कुछ कुछ लैपटॉप्स में इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी आते हैं, लाइक इंटेल के आते हैं अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स, तो उनमें भी आपका काम हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कितने भी जीबीज का हो, एमबीज का हो, तो बिगनर के लिए वो मोर देन इनफ है, वो भी ग्राफिक्स अच्छा आपको दे देता है। और एएमडी के केस में भी वैसे ही है। लेकिन मैं रेकमेंड ये करूंगा कि आप एक मिनिमम जो अलग से डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड मिनिमम वाला मिल रहा है वो ले लो आप laptop के साथ, क्योंकि कभी कभार मिल जाते हैं। जैसे कि बहुत ही सिंपल, बहुत ही मिनिमलिस्टिक, लाइक 1650 आपको मिनिमलिस्टिक मिल जाता है आजकल, आज के डेट में, तो वो आप ले सकते हो, क्योंकि आपको कभी कभार कैजुअल गेमिंग करना हो या पासवर्ड क्रैकिंग जैसे काम जो होते हैं, या आपके डिस्प्ले का जो रेजोल्यूशन है या रिफ्रेश रेट है या जो क्वालिटी है वो अगर यूज़ करता है ग्राफिक कार्ड अलग से, तो उसके लिए आपको काफ़ी काम आएगा। आप मल्टीपल डिस्प्लेस भी लगा सकते हो, दो तीन डिस्प्ले अलग से आप यूज़ कर सकते हो आपके काम के लिए। और आपको डिस्प्ले का अगर काम है, लाइक आप मूवीज़ देखते हो या वीडियो स्ट्रीम करते हो, तो उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिल जाती है ग्राफिक कार्ड से। और जो प्रो लोग हैं उनको तो मतलब दो जी बी सिक्सटीन फिफ्टी या चार G B twenty seventy thirty fifty या Radeon five five zero zero, ये सारे जो हैं वो सारे काम आ जाएंगे। उससे ज़्यादा भी आप जा सकते हो और आप कैजुअल गेमिंग, अच्छी गेमिंग भी कर पाओगे और hacking का काम तो होगा ही होगा, मोर देन इनफ है, वो तो बोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर से मैं ये बोलूँगा कि ग्राफिक कार्ड की रिक्वायरमेंट नहीं है यहाँ पे, अगर आपके पास नहीं है तो भी चलेगा, अगर है तो ज़्यादा अच्छा है। ये चार चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताई है, इन्हें इसी ऑर्डर में प्रेफरेंस देना जिस ऑर्डर में मैंने बताई है। अब एक पांचवी कैटेगरी मैंने और रखी है क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं, छोटी छोटी चीज़ें लॉन्ग रन में, जो मैं चाहता हूँ कि एक laptop में हो आपके लिए। और इसमें मैं बिगनर के लिए बोलूँगा कि अब जब आप laptop लेने जा रहे हो ना, तो उसमें इंश्योर कर लो कि उसमें टाइप सी पोर्ट हो। और आजकल जितने भी लैपटॉप्स आ रहे हैं सब में टाइप सी पोर्ट मिलता ही है, क्योंकि ये पोर्ट काफ़ी मतलब कॉम्पैक्ट है, उल्टा सीधा कैसे भी लग जाता है और हर चीज़ में यूज़ हो रहा है आजकल, और बहुत फास्ट भी होता है। और अगर आपको कन्वर्टर चाहिए यूएसबी का या जैक का टाइप सी में, तो हर टाइप के कन्वर्टर अवेलेबल हैं आजकल। और ये इंश्योर कर लेना कि आपके laptop में जो वेबकैम होता है ना, उसमें प्राइवेसी शटर हो, क्योंकि आप सिक्योरिटी का काम करने वाले हो और खुद ही सिक्योरिटी नहीं होगी तो फिर एम्बेरसिंग लगेगा ना। बाकी मैं ये रेकमेंड करता हूँ कि जो laptop आप लेने वाले हो ना, उसमें ये कोशिश करना कि जो कीबोर्ड हो वो बैकलिट हो। मतलब बहुत बार आपका काम हो सकता है कि रात में हो और IT वाले हो तो कभी ना कभी ये फेस करना पड़ेगा कि आप रात में काम कर रहे हो, तो कोई फैंसी आरजीबी की ज़रूरत नहीं है, सिंगल टोन होगा तो भी चलेगा। और डिस्प्ले की बात करें तो कोशिश ये करना कि full H D I P S display हो और 300 निट्स के ऊपर की ब्राइटनेस हो अगर पॉसिबल है तो, क्योंकि वो आइज़ के लिए अच्छा होता है। और अगर आप ज़्यादा देर बैठोगे कंप्यूटर में काम करोगे तो आपकी आई स्ट्रेन नहीं होंगी, थोड़ा ईजी रहेगा आपके लिए। और हाँ, वाईफाई के लिए फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला बैंड भी होना चाहिए क्योंकि वो फास्ट होता है काफ़ी 2.4 से। और काफ़ी बार ये होता है, हमारे लिए काफ़ी कॉमन है कि हम काफ़ी सारे टास्क करते हैं ना, बहुत ही हैवी टास्क करते हैं, क्रैकिंग वगैरह टूल्स चलाते हैं, तो उसके कारण वीएम चलाने के कारण आपका जो सीपीयू है वो हीट होने लगता है, बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है। तो कोशिश करना कि जो कूलिंग फैंस हैं आपके वो पीछे की तरफ हों या साइड्स की तरफ हों, नीचे की तरफ ना हो, क्योंकि नीचे की तरफ जब आप डेस्क पे रखते हो ना तो वो वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है, तो वेंटिलेशन का ध्यान रखना। और laptop की परफॉर्मेंस कॉम्प्रोमाइज़ किए बिना कोशिश करना कि thin and light weight laptop लें, थर्टीन इंच फोर्टीन इंच भी चलेगा, क्योंकि आपको ट्रैवल करना है उसके साथ, तो अगर आप स्कूल जाते हो कॉलेज जाते हो तो आपके लिए हैंडी रहेगा। और जो प्रो लोग हैं उनके लिए तो सारे gaming laptop के फीचर्स आ जाएंगे, like R G B backlit keyboard, dual cooling fans, WiFi six, sleek design और पता नहीं क्या क्या। तो अभी तक इस वीडियो को देखने के बाद आपको इतना तो पता चल गया होगा कि अगर आप एक gaming laptop लेते हो अपनी ethical hacking नीड्स के लिए तो वो बेस्ट रहेगा।
क्योंकि उसमें बाय डिफॉल्ट ये सारी चीज़ें आपको मिलती है। लाइक उसमें सीपीयू अच्छा होता है, उसमें रैम अच्छा होता है, ग्राफिक कार्ड भी होता है उसमें as a cherry on the cake, और बाकी जो एसएसडी होता है वो भी होती है, उसमें तो सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो आपका काम इजीली हो जाता है। तो अगर आप एक gaming laptop अफोर्ड कर सकते हैं तो वो बेस्ट रहेगा, लेकिन नॉर्मल जो प्रोफेशनल प्रोडक्टिविटी वाले लैपटॉप्स हैं ना, वो भी आपको काम आ जाएंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यही थी मेरी रिकमेंडेशंस। तो जैसे कि मैंने पहले भी बोला था कि आप स्पेक्स को प्रायोरिटी देके लैपटॉप लेना, और मैं ये बात बिल्कुल भी नेग्लेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि ब्रांड्स इंपॉर्टेंट होते हैं, ब्रांड्स बिल्कुल इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर मैं ब्रांड्स के बारे में भी बताऊँ आपको पर्सनली, तो मैंने लेनोवो का लैपटॉप यूज़ किया है पिछले चार सालों से, और मैंने एप्पल भी यूज़ किया है। लेकिन लेनोवो की बात करें तो पर्सनली, तो अगर मैं लेनोवो की बात करूं तो वो मैं अभी भी यूज़ कर रहा हूं, मतलब अच्छा लैपटॉप है वो भी, लेकिन पर्सनली मैंने कुछ नोटिस किया है, लाइक उसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो उतनी अच्छी नहीं है। लाइक एक डेढ़ साल बाद ही मेरा हिंज टूट गया था, और जो लैपटॉप के कीबोर्ड और उसके नीचे का जो सरफेस होता है, जो कनेक्शन होता है ना, वो टूट गया था। अगर आप लैपटॉप को खोलते हो तो वो ऐसे बाहर निकलने लगता है। तो मैंने उसको काफ़ी बार बनवाया है और मैं डिसअपॉइंटेड हूँ उसकी बिल्ड क्वालिटी से, आज भी वो ऐसे ही है। और दूसरी चीज़ है उसकी बैटरी लाइफ, लाइक आपको बिल्कुल भी मतलब मज़ा नहीं आएगा बैटरी लाइफ से, लाइक एक डेढ़ घंटा मुश्किल से चलती है वो आज के डेट में, और एक डेढ़ साल के बाद ही वो ऐसे हो गई थी, लाइक नॉर्मल यूसेज में दो घंटा चल जाएगी मुश्किल से। और अगर मैं गेमिंग करता हूँ तो मुश्किल से आधे से एक घंटा ही चलता है, उससे ज़्यादा नहीं चलता। लेकिन लेनोवो के जो गेमिंग लैपटॉप्स होते हैं ना, वो काफ़ी अच्छे होते हैं, जैसा मैंने लोगों से सुना है, और मैं प्लान भी कर रहा हूँ लैपटॉप लेने का अलग से, लेनोवो का ही नया वाला। तो अगर मैं गेमिंग लैपटॉप्स की प्रेफरेंस की बात करूं तो आप इसी ऑर्डर में ब्रांड्स को प्रेफर करना, एसोस, लेनोवो, एसर, एचपी। अगर मैं ब्रांड्स की बात करूं तो इसके लिए अलग से वीडियो बन जाएगा, लेकिन अगर शॉर्ट में कंक्लूजन दे करके बताऊं आपको कि अगर आपका नॉर्मल काम है, लाइक आपका सिंपल मल्टीमीडिया का काम है या वेब सर्फिंग करनी है, सिंपल ही है, मतलब स्टूडेंट की तरह, मतलब एक्सेल वगैरह चलाना है, वर्ड चलाना है, तो आपके लिए लेनोवो बेस्ट है। और अगर आपका रफ यूज़ है, लाइक आपको हैवी काम करने हैं, हैवी वीडियो एडिटिंग करनी है, हैवी प्रोग्रामिंग करनी है, मल्टीमीडिया प्रोडक्शन करना है, तो आपके लिए डेल बेस्ट है, क्योंकि उसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन प्राइस में भी थोड़े हायर ही होते हैं वो। और अगर आपको बैलेंस्ड काम करना है, लाइक नॉर्मल काम भी करने हैं और हैवी काम भी करने हैं, कभी-कभी लाइक वीडियो एडिटिंग, प्रोग्रामिंग या कोडिंग या ethical hacking के लिए भी आपको लेना है, लाइक वीएम्स चलाने, आपको मल्टीटास्किंग करनी है, तो एचपी, लेनोवो, डेल, ये मेरी प्रेफरेंसेस हैं। तो यही था आज की वीडियो में। I hope आपको अच्छा लगा होगा, कुछ आइडिया मिला होगा कैसे आपको अपनी मशीन बनानी है, अपनी अटैकिंग मशीन, लैपटॉप लेना है। ऑल द बेस्ट आपको और अच्छा लैपटॉप लेना। और अगर आप भी अपना हर काम डायरेक्ट करने में भरोसा रखते हैं तो हायरेक्ट पर जाकर जॉब ढूंढिए। ये एक डायरेक्ट हायरिंग ऐप है। यहाँ पर आप डेढ़ लाख से ज़्यादा कंपनीज के Team Leaders और एचआर मैनेजर्स से बात कर सकते हैं, उनसे चैट कर सकते हैं डायरेक्टली, वो भी बिना किसी middlemen के। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर देखना, क्योंकि हायरेक्ट है तो डायरेक्ट है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज वीडियो को, और आगे ऐसे वीडियोस आपके आते रहेंगे ethical hacking cyber security पे। तो बस देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।